नमस्कार दोस्तों, तो स्वागत है आपको अपने यूट्यूब चैनल में। तो jac board की ओर से बड़ी अपडेट निकल के आ रही है झारखंड बोर्ड परीक्षा 2024 को लेकर है। तो मैट्रिक और इंटर परीक्षा का रूटीन जारी कर दिया गया है एग्जाम का, जो कि क्लास टेन और ट्वेल्व का। तो आज मैं आप लोग को इस वीडियो की सहायता से सारी जानकारी देने वाला हूँ कि, कि किन विषय का एग्जाम कब है। तो इससे पहले अगर आप हमारे चैनल में नहीं होंगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी जॉब की वीडियो कोई भी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप ही तक पहुंचे। तो चलिए बिना देर के सीधे वीडियो में चलते हैं। तो jac board एनुअल एग्जाम 2024 को लेकर, जो कि मैट्रिक और इंटर परीक्षा जो कि चलने वाली है 6 से 26 फरवरी तक है। तो जो परीक्षा का नाम है जेएससी बोर्ड वार्षिक परीक्षा 2024। तो झारखंड एकेडमी काउंसिल रांची जेएससी ने जेएससी बोर्ड परीक्षा जो कि जैक दसवीं परीक्षा 2024 और jac board बारहवीं परीक्षा 2024 बोर्ड परीक्षा का कार्यक्रम जारी कर दिया गया है, जो कि परीक्षा 6 से 26 फरवरी 2024 के बीच होगी। तो जो उम्मीदवार दसवीं और बारहवीं परीक्षा कक्षा में पढ़ रहे हैं वे इसके लिए तैयार रहे हैं, जो कि प्रैक्टिकल परीक्षा आपके स्कूल में प्रैक्टिकल परीक्षा 28 फरवरी 2023 से शुरू होगा और मैट्रिक और इंटर का जो प्रैक्टिकल परीक्षा है 28 से 11 मार्च तक आयोजित की जाएगी। अब चलिए हम लोग देख लेते हैं इसको जो जारी किया गया है। तो ये देख सकते हैं आज के न्यूज़पेपर में जारी किया गया था। तो इसमें से एक साइड दिया गया है मैट्रिक का और एक साइड इंटरमीडिएट का दिया गया है। तो इसमें अच्छे से आप लोगों को समझ नहीं आएगा, चलिए हम आप लोग को एक एक बाय करके बताते हैं। तो सबसे पहले बताएंगे आप लोग को कक्षा दसवीं क्लास का उसके जो बोर्ड है उसके एग्जाम शेड्यूल को। तो एग्जाम टाइम आप लोग का फर्स्ट सीटिंग में है, जो कि टाइम रहेगा नौ पैंतालीस से लेकर एक बजे तक, और मार्कशीट जो है नौ पैंतालीस से लेकर ग्यारह बीस तक, और क्वेश्चन आंसर जो बुकलेट है ग्यारह पच्चीस से लेकर एक बजे तक। चलिए देख लेते हैं कौन कौन सा एग्जाम कब है। तो सबसे पहले जो छः फरवरी से स्टार्ट है, जो कि छब्बीस फरवरी तक चलने वाला है। तो छः फरवरी को आप लोगों का आईटीआई और अदर वोकेशनल सब्जेक्ट वालों का एग्जाम है। वहीं सात फरवरी को कॉमर्स और होम साइंस का। वहीं आठ फरवरी जो कि खरिया, खोरठा, कुरमाली, नागपुरी और पंचपरगनिया सब्जेक्ट है, इनका आठ फरवरी को एग्जाम होगा। वहीं नौ फरवरी को अरबिक और इसमें से मुंडारी हो, संथाली, उरांव ये सब का। वहीं दस फरवरी को उर्दू, बंगाली और उड़िया का। और बारह फरवरी को जो एग्ज़ाम है सोशल साइंस का एग्ज़ाम होगा। तेरह फरवरी को म्यूजिक सब्जेक्ट का। वहीं तेरह के बाद तीन दिन का गैप है इसमें, जो कि सोलह फरवरी को मैथ्स का एग्ज़ाम होगा। और इसमें से फिर तीन दिन की गेम के बाद आप लोग का हिंदी कोर्स ए यानी कोर ए होता है, कोर बी ये सब का है हिंदी में उन्नीस फरवरी को। और दो दिन बाद फिर इक्कीस फरवरी को साइंस का एग्ज़ाम है और तेईस फरवरी को संस्कृत का, और जो लास्ट एग्ज़ाम है जो कि छब्बीस फरवरी को इंग्लिश का एग्ज़ाम है।
अब चलिए देख लेते हैं अब कक्षा बारहवीं का जो कि टाइम टेबल शेड्यूल को। तो इसका जो एग्ज़ाम का टाइम रहेगा सेकेंड सीटिंग रहेगा। तो फर्स्ट सीटिंग में मैट्रिक वालों का और सेकेंड सीटिंग में इंटर वालों का है, जो कि टाइम रखा गया है दो बजे से लेकर पाँच बजे तक। और, और एम आर सीट का जो टाइम रखा गया है दो बजे से लेकर तीन पैंतीस तक और आंसर जो बुकलेट का टाइम है तीन चालीस से लेकर पाँच बीस तक। अब चलिए हम इसके शेड्यूल को देख लेते हैं। तो इसका जो स्टार्टिंग है छः फरवरी से स्टार्ट है, जो कि इसका सबसे पहले वोकेशनल सब्जेक्ट है, जिसमें तीनों का है आर्ट्स कॉमर्स साइंस का। वहीं सात फरवरी को जो कि कंपलसरी कोर लैंग्वेज जो कि हिंदी है, हिंदी बी ये सब के लिए, इंग्लिश है कोर सब्जेक्ट में इंटरमीडिएट आर्ट्स के लिए। वहीं आठ फरवरी को जो कि कंपलसरी कोर लैंग्वेज में साइंस वालों के लिए और कॉमर्स वालों के लिए, जो कि हिंदी है, हिंदी बी, इंग्लिश है, म्यूजिक का जो कि इंटरमीडिएट आर्ट्स के लिए। वहीं नौ फरवरी को इलेक्टिव लैंग्वेज जो कि तीनों के लिए है, इलेक्टिव लैंग्वेज में कंपलसरी, तो इसमें से तीनों है आर्ट्स कॉमर्स साइंस का। वहीं दस फरवरी का जो एग्ज़ाम है इकोनॉमिक्स साइंस कॉमर्स और आर्ट्स तीनों का है। और फिर बारह फरवरी को ज्योग्राफी इंटरमीडिएट आर्ट्स को और कंप्यूटर साइंस साइंस और कॉमर्स वालों के लिए। वहीं तेरह फरवरी जो कि सिर्फ आर्ट्स वालों के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट है। और सोलह फरवरी को फिजिक्स जो कि साइंस वालों के लिए और अकाउंटेंसी जो कि कॉमर्स वालों के लिए है। वहीं सत्रह फरवरी दो हज़ार तेईस को सिर्फ इकोनॉमिक्स का है जो कि इंटरमीडिएट आर्ट्स का है। वहीं उन्नीस फरवरी को बायोलॉजी जो कि साइंस वालों के लिए है और कॉमर्स वालों के लिए बिजनेस मैथमेटिक्स और आर्ट्स वालों के लिए इसमें सोशियोलॉजी एग्जाम होगा उन्नीस फरवरी को। वहीं बीस फरवरी को जो कि साइंस वालों के लिए जियोलॉजी, कॉमर्स वालों के लिए बिजनेस स्टडीज और आर्ट्स वालों के लिए साइकोलॉजी है। वहीं इक्कीस फरवरी को जो एग्ज़ाम रखा गया है आर्ट्स, साइंस और कॉमर्स तीनों के लिए जो जो रखे होंगे मैथमेटिक्स और स्टैटिक्स का। और अगली जो है फिलोसफी जो कि आर्ट्स के लिए बाईस फरवरी को एग्ज़ाम है। और तेईस फरवरी को साइंस वालों के लिए केमिस्ट्री, कॉमर्स वालों के लिए इंटर्नशिप और आर्ट्स वालों के लिए होम साइंस है। और वहीं जो अंतिम परीक्षा है छब्बीस फरवरी 2024 को, जो कि पॉलिटिकल साइंस आर्ट्स सिर्फ आर्ट्स वालों के लिए। तो यहाँ से बाद आप लोग का ख़त्म हो जाता है एग्ज़ाम। तो जितने भी कैंडिडेट हैं आप लोग अपना जो रूटीन है आप लोग अच्छे से चेक कर लीजिएगा। तो एडमिट कार्ड आप लोग को वहीं लास्ट में आ जाएगा जनवरी में। तो थैंक यू फ्रेंड्स हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए। तो अगर चैनल में नहीं होंगे तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।